नमस्ति विद्यार्धी मित्रों आज हम हिंदी में पाट बार दुमदुमा गाव के बच्चे इसके बारे में आज हम सिखेंगे तो आपके पास बुखो तो अस्सी पेज नमबर निकालिए अस्सी पेज नमबर पर यहाँ पे एक गाव का चित्र बहुत अच्छा सुन्दर चित्र दिया हुआ हैं उसमें कुछ बच्चे काम कर रहे हैं ये दिखाया है चित्र में तो बच्चों की लगन और उसके मेहनत से कोई भी काम और सफल नहीं होता हमेशा सफलता प्राप्त होती हैं तो उनमें उत्सुकता होती है कुछ न कुछ काम करने की तो वो काम करके दिखाते हैं इस तरह इस पाढ़ में भी यहाँ पे बच्चों में अपार क्षमताय दिखाई गई हैं क्या दिखाया गया हैं अपार क्षमताय दिखाई गई हैं उनमें स्वयम कुछ न कुछ करने की लगन पेदा करना आवश्यक हैं कहानी में दुमदुमा गाव की परेशानी को दूर करने के लिए बच्चे केसे कदम उधाते हैं उसका निरूपन किया है बच्चे इस कहानी से प्रेरित होकर कक्सा विद्याले गाव की समस्या हल डुन्ने में जागुरुत्ता दिखाई गई हैं और सब मिलके कार्य भी करेंगे वो कार्य भी सफल हो जाएगा इसी तरह एक कार्य यहां पे भी बच्चों ने सबने मिलकर किया हैं तो यहां पे एक दुम दुमा गाव हैं क्या हैं यह एक दुम दुमा गाव हैं इतले के आ एक दुम दुमा गाव छे यहां हमेशा यहां हमेशा पानी की कमी रहती हैं यानी कि यहां जो दुम्दुमा गाव हैं बहां हमेशा पानी की कमी रहती हैं इटले कि अहिया जे दुम्दुमा गाव छे त्या दुम्दुमा नामनु गाम छे त्या हमेशा कायम पानी नी तंगी रहे छे पाणे याने की पाणे याने की जोल नीर पाणे का अर्थ है जोल नीर तो यहाँ पे यह दुमदुमा घाव हैं यहाँ हमेशा पाणे की कमी रहती हैं खेत सुक जाते हैं लोग परेशान रहते हैं इटले के खेतर सुकाई जाए छे लोगों परेशान रहे छे कमी यहाँ हमेशा पाणे की कमी कमी याने की अभाव कमी याने की अभाव यहाँ हमेशा पानी की कमी रहती हैं याने की पानी का अभाव कमी कमी मेशूस होती है गाता अभाव का दूसरा मतलब क्या होता है गाता दूसरा आर्थ क्या होता है गाता कमी होती है खेट सुख जाते ही लोग परेशान रहते हैं परेशान यानी की दुखी परेशान यानी की दुखी परेशान का अर्थ हैं दुखी व्याकूल व्याकूल भी होता है परेशान का अर्थ हैं दुखी भी होता है तो अहिया आज ये दुम्दुमा नामनू घाम छे त्या हमेशा पाणी नी तंगी रहे छे इटले के कमी रहे छे खेत सुक जाते हैं इटले के खेतरो सुकाई जाए छे लोग परेशान रहते हैं पर कोई उपाय नहीं कर पाते इटले के खेतरो सुकाई जाए छे लोग वो परेशान रहे छे पन कोई उपाय करी सब्तू नथी उपाय यानी की युपती तरकीब उपाई यानी की युक्ति तर्किब उपाई का आर्थ क्या होता है? युक्ति तर्किब तो बच्चे पानी में खिलना चाहते तेरना चाहते पर कहा यहाँ पे प्रस्नार्थ चिन्हा किया हुआ है? बच्चे तेरना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं पर कहा, कहा खेलेंगे? याने कि आजे दुंदुमा गाव माँ चे त्या पानी नी बहुँवज तंगी चे खेतरो सुकाई गया चे लोको परेशान थाई गया चे पण आ वस्तुनों कोईनी पासे उकेल नथी यहले के तेनों कोईनी पासे उपाय नथी बाड़को बच्चे एटले के बाड़को जे चे ते लोको रमभा माटे इचे चे पानी मा तरवाई इचे चे पाण क्या तरवे पाणी होई तो तरवे ने त्या मुल्रेडी एड़ले के हमें इसा पाणी नीच कायम तंगी रहती होई तो बच्चा आँ बाड़को क्या तरवे क्या रमे एटले आई यहां त्वेस्चन मार कर्यों छे एक दीन बच्चे खेल के मेदान में इखटा हुए एक दीन बच्चे एक दीन बच्चे खेल के मेदान में इखटा हुए एटले के एक दीवस रमवा माटे रमतना मेदान मा बाड़को इकटा एटले के भेगा थया एक दिवस बाड़को रमवा माटे मेदान मा भेगा थाया याद राग्जो विद्यार्थी मित्रों केम के जारे आ वाक्य गुजराती करवानू आवे त्यारे तमने नू अनुवाद करता आवड़ू जोईए एक दिवस बाड़को रमवा मेदान मा भेगा थाया उन्होंने पानी की कमी दूर करने की सोची एटले के एजे बेगा थायला बाड़को हता तेमने आ पानी नी कमी दूर करवा माटे नो उपाय विचार्यों सोची यानी की विचार्यों एक दिवस बाड़को रमवा मेदान मा भेगा थाया हता तेनने पाणी नी कमी दूर करवा माटे नो उपाय विचार्यों में बादलो से प्राथना करूंगा प्राथना यानी के उपासना प्राथना का अर्थ है उपासना या विनंती भी होता है विनंती तो में बादलो से प्राथना करूंगा एटले के हुँ वादलोने प्राथना करीस हुँ वादलोने भिनंती करीस हुँ तेनी उपासना करीस बिल्लू बोला एटले के जे बिल्लू नामनो छुकरों छे एटले के बिल्लू बोला एटले के बिल्लू बोल्यों बादल रोज केसे बरत सकते हैं एटले के वादल रोज के वी रिते वर्सी सके सुचे वादल रोज केसे बरत सकते हैं एटले के वादल रोज के वी रिते वर्सी सके महिमा बोली एटले के जे महिमा नामनी छोकरी चेहिया सुचे जे महिमा बोली एटले के महिमा बोली तब फिर क्या हो एटले के तो पच्छी सूथाई सब सोचने लगे एटले के बधा विचार करवा लागया क्यों न एक बड़ा सा गड़ा को दे एटले केके एक मोटो खाड़ो खो दियें गड़ा यानी की खाड़ो क्यों न एक बड़ा सा खड़ा यानी की खड़ा यह आदा है गड़ा यानी की खड़ा एटले के केम आपड़े एक मोटो खाड़ो खो दियें जिसमें बारिस का खुप सारा पानी फर जाये एटले के अहियां छोकराओ भेगा थाया छे ते लोको बड़ा विचारे छे के आपड़े गाबमा जे पाणी नी कमी छे जे तकलीट छे तेने दूर करवा माटे आपड़े कईक उपाय विचारवो चोई है तो एक मीजा बदा विचारी ने कहे छे पुताना पुताना विचारो रजू करे छे के कोईना विचारो काम लागी जाये कोईनो उपाय काम लागी जाये तो अहिया एक कहे छे विचारी ने के केम आपड़े एक मोटो खाडो को दिए तो ज्यारे पन वर्सादुनू पाणी आवे त्यारे एक खाडो अखो भराई जाये अने ए पाणी नी आपने कायम आपने ए पाणी ने पापरी सकी ए तो पाणी नी कमी दूर थाए तो अहीं आ एउग गएजे तब फीर क्या हो सब सूचने लगे यो न एक बड़ासा गड़ा को दे जिसमें बारिस का खुब सारा पाणी भर जाए रजिया बोली हाँ हाँ यह ठीक है एटले के हाँ हाँ आ बराबर छे सारे बच्चे बोले लेके बधा छुक्राओं बोल्या के हाँ आ विचार बराबर छे तो फिर बच्चे लाए फावडे फिर बच्चे लाए फावडे तासला कटोरे का आकार का बड़ा जो पात्र होता है वो फावडे कडाही उदाली और तसले बे जमीन खुदते रहे लेके बधा जमीन खुदवा माटेना अलग-अलग सातनों बधा बाड़को उत्पताना गरे थी लईने आव्या छे अने जमीन खुदवा लागया छे मिट्टी डोते रहे इटले के माटी भरता रहया बहार फ्यकते रहे लेके बहार फ्यकी दिदी बच्चों को काम करते हुए गाब वालोंने देखा इतले के बाड़कोंने काम करता गामना लोकोंने जोया तो वे भी बच्चों के साथ काम करने में जूट गए इतले के आ बाड़कों ज्यारे जमीन खोदता हता इतले के खाडों खोदता हता त्यारे ए खोदता गामना जी लोकों ची ती आ बाड़कोंने जोया इतले ए लोकों पन तेमने मदद करावा माटी आगया हता एटले के गामना लोकोपन पहुंची गया हता बच्चों के साथ काम करने में जूट गए इस तरह बना एक बड़ासा तालाब एटले के आवी जृते खालो खुस्ता खुस्ता एक मोटू तालाब बना वियू सु बना वियू तालाब एक मोटू तालाब खुदी नाख्यू आलोकोई बरसाद में उस तालाब में पानी भरा पच्ची एक हाडो खुदी नाख्यों होतो पच्ची बहुँ बदो वरसाद पड़ियो वरसाद ना समय मा त्यारे आ मोटू तालाब पानी थी भराई गयो पानी से खेतों की सिंचाई हुई पानी से खेतों की सिंचाई हुई खेतों में मक्का और धान लह लहा आए एटले के खेतर मां मक्काई औने धान मक्काई औने आवनाच लहरावा लागियो लहा एटले के लहरावा लागियो लोग खुस हुए और बच्चे पानी में छपा छप खुब लहाए एटले के आ बदू पाणी जोईने खेतरोनी सिंचाई करीने लोकों बगवज खुस थया औने चुक्राओ पाणी मां छपाच प्रम्भा लाग्या एटले के बालकों तेमना मगज थी औने बुद्धी थी काम करियों पन बद्धानेज फाइदो थयों आखुँ गाम खुस खुस थया गयों एटले के बालको ना महिनात रंग लावेो एटले के तेमनी महिनात उगी निकडी ये लोको ये महिनात करी पर खाडोग हो दियो अने वर्साद आवियो ने पाली भराई गई। आखा गामनी मुस्केली दूर थई गई। एविरिते अहिया आपाटमा दुमदुमा गाव के बच्चे एटले के आजे बालको छे पुताना गामनी मुस्केली के विरिते दूर करवी। तेना विसे बधा बालको भिगा थाया छे अने पच्ची एलोको बधा विचारे छे कवे आपणे शू करसू आ मुस्केली दूर करवा माटे बधा पुत्पुताना मंतवयो बधा आगल रजु करे छे तेमा कोईकनो उपाय कोईक काम लागे जाए एडले के च्यारे कहे छे एक विजाने तेमा कोई एव कहे छे चलोने आपने एक वो मोटो खाडोग हो दिये तेमा जैरे वर्साद आवे तेमा पाणी भराई जाए औने एज पाणी हापने पची जैरे वर्साद रूतु जतीरे तेमा आपने खेतरोमा पाकने प्युडा शिंचाई करवा माटे जाए जाए छे ए तड़ाव बनी जाए छे शरस पाणे थी भराई जाए छे लोकोने खेतरोमा सिंचाई करवा माटे पाणे उप्योग मा लाए छे औने बाड़को ए पाणे मा चकाचब करी ने रमे छे आखु गाम पुद्रती द्रस्य जिवू लागे छे बदा गामना ल पुताना गामनी मुश्केली बाड़ों को बड़ा भेगाते में दूर करे छे तमझ में आ गया होगा आपको यहाँ पे धान यानी की अनाज बारिस यानी की वर्षा बारिस बारिस का अर्थ होता है वर्षा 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 परशा पी लिख सकते हैं उसके बाद हैं मक्का इतले मकाई धान यानी की चावल मक्का यानि कि गुजराती मां तेने सुके वाए मक्का है तो है या कितलाग सब्दार्थ ची विद्याती मित्रों जे पानी यानि कि जल नीर होता है कमी यानि कि अभाव घाटा परेशान यानि कि दुखी र्यापूल उपाई यानि कि युपती तरकीब प्राथना यानि कि उपासना विन्ती गड़्डा यानि कि खड़्डा जे खाड़ों खुदिये छे थे बारेश यानि कि वर्षा बर्षाज भी होता है धान यानि कि चावब तो यह आप लोग आपकी नोटबुक में लिपलों प्राथन यानि कि तरकीब प्राथन यानि कि तरकीब अानि आपकी घानि कि तरकीब झापके लिपलों यानि कि तरकीब प्राई थे जे उले बारेश यह लिख लिया यहां पर कुछ सब्द है जो सब्द भिन्न हर्थ वाले सब्दे पर गोला कीजिए बिन्न हर्थ वाले सब्दे पर गोला कीजिए बिन्न हर्थ वाले सब्दे पर गोला कीजिए नीर जॉल वित्यर वित्रों यहां पर भिन्न भिन्न यानि की अलग जो अर्थ होता है वो यहां पर भिन्न अर्थ वाले सब्दे पर गोला कीजिए यहां पर चार सब्दे दिये हैं उनमें से सबसे अलग सब्दे कुनसा है तो नीर जॉल जॉल पानी इनमें से कुनसा भिन्न सब्द है तो जॉल जॉल सॉरी क्योंकि नीर जॉल पानी यह सब्द एक ही अर्थ हैं इनमें से भिन्न सब्द कुनसा होता है जॉल तो जॉल सब्द पर गोला कीजिए जॉल सब्द पर गोला कीजिए उसके बाद हैं, कमान, अभाव, कमी, गाटा तो यहाँ पे चार सब्द दिये हैं, कमान, अभाव, कमी, गाटा तो इन चारों सब्द में से बिन्न सब्द कुन सा है? तो कमान, अभाव, कमी, गाटा तो अभाव, कमी, गाटा ये तिनों के तो एक ही अर्थ है इसलिए इन चारों में से कुन सा सब्द लगे? तो कमान, कमान पे बोला कीजिए उसके बाद हैं तीसरा तो यहां पे दूखी सब्दा है, परेशान है, द्यक्ति है और व्याकुल तो यहां पे दूखी, परेशान व्याकुल, यह तीनों अर्थ हैं, तीनों के एक दूसरे के अर्थ हैं इन चारों में से अलब कौन सा सब्दा है, तो व्यक्ति, व्यक्ति पे बोला कीजिए उसके बाद हैं चोथा, तो प्राथना, उपाई, उपासना, विन्ति यहां पे राथना, उपाई, उपासना और विन्ति यह सब्दा हैं, इन सब्दा में जो प्राथना है, उपासना है, विन्ति है यह तीनों एक दूसरे के अर्थ हैं, इन में से विन्न कौन सा सब्दा है, तो उपाई, उपाई पे बोला कीजिए उसके बाद पांचवा हैं, बारीस वर्सा, बारी वर्साद जब पांचवा हैं, बारीस वर्सा हैं, बारीस वर्साद बारी स्वर्षा और बर्षा रेकी अर्थ हैं उनमें से बारी जो सब्द हैं वो भिन्ना सब्द हैं तो विद्याद्री मीत्रों इस तरह के अगर पूचा जाए भिन्ना सब्द ढूंकर उस पर गोला कीजिए ये आपको आना चाहिए तो आज हम इसका अब्यास और स्वाध्याए बाकी है जो विद्याद्री मीत्रों जब हमारा नेक्ष्ट प्रेड आएगा तब मैं आपको करवाऊंगी आज का जो लेक्चर है मैं यहाँ पर पूर्णा करती हूं नमस्ते विद्याद्री मीत्रों